कितनी को देखा आप लोगों ने कि आज मैं जा रहा हूँ जावा की शोरूम में जावा पिराख चलाने के लिए अगर हम लोग एड़िसमेंट करना बंद कर देंगे ना हम लोग रिव्यू करना बंद कर देंगे कोई भी शोरूम की कोई भी बाइक नहीं विकेगी और जो लो अच्छा से लिगाता हूं इस टेबल देख रहे हो लगांद एक गंद एकन और करना लेकिन वह लोग काफी जाए जुगालू सेटब्स आया जुगालू सेटब अच्छे नहीं लगते यहां बेरा कुछ रिगिस्टर तो गयरा ट्राइपड का समान ड्सलार एक्शन गामरे जो आई थी और जो टूड़ गया के ऐसे चोटी है वही तो गहरा है ऐसे यह कितनी है पर इसका लगकड़ भुतला है कितनी है यह लिखा है यहां पर यार वही नहीं लिखता ना लिखाओ एटीएट एक्यावन शेता बूम तो गईस फाइनली मैं घर पर आ चुका हूं और दिस इस माई न्यू टेबल तो भाई कमेंट करके बताना कैसी लग रही है और यह मैंने स्पेशली जो लिए है वहाई अपने DSLR का बैग और गोप्रो का बॉक्स और बाकि सब एक्सेसरी वगरा आएंगी अभी कुछ पेपर बेपर पड़ें बिल वगरा तो उनको साइड कर देते हैं यहां पर बैटके मस्त काम करूंगा आप सब लोग सोचरों के भाई कौन से खेद हो रखे है यहां पर आक्षिल मे लगा दिये ताकि कोई बेन इसान उपर ना ए अच्छा सा लगें इंटेंट इंसा लगे और यहां अमारा भाई गोप्रो का सेट अप लगे रहा तो कमेंड करके बताना भाई टेबल कैसी लगी और यह मेरा आज से वरक स्पेस यह मेरी चेर तो मस्त आपका भाई जो है यह उसके बारे में कुछ आगे जलके बात करते हैं बाइक गरम हो चुकी है सर्दियों में एंजिन गरम करना बहुत ज़रा जरूरी होता है यार मैंने टिप्स और ट्रिक्स वाली वीडियो में बताया हुए अगर वो नहीं देखे हैं तो जाके देखो वीडियो बहुत काम की वीडियो है तो कैसो आप लोग मैं हूँ आपका उस्टिंदोस थर्सानी और यहां मेरा वाइसर बहुत जादा गंदा हो रख्या और मैं इसको आज भी साफ करना भूल गया तो में जब वाइसर खोल के ही चलानी पड़ेगी बाइक तो थोड़ा सा माइक में इशू आ सकता आएगा नहीं से और काफी जादा लोगों ने बोला कि वीडियो कॉलिटी और माइक कॉलिटी बहुत अच्छी है यह लास्ट लोग में तो मुझे काफी अच्छा लगा पता है व्यूज आए ना कोई फरक ने बढ़ता है लिकिन जो आप लोग को कॉमेंट्स है ना उससे तो आज की वीडियो को थम्ने टाइडल भाई जो देखा आप लोगों ने कि आज मैं जा रहा हम जावा के शोरूम में जावा पिराक चलाने के लिए जावा 42 के अपर मैंने एक वीडियो बना रख लिए तो अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है आई बटन में कि इसके अंदर में बाइक को रिव्यू कर रहा हूं मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोगों कैसा लग रहा है हेल्फुल है या नहीं और मजा आ रहे देखने में नहीं आ रहा मैंने तो यह भी सोचा कि हाइनेस 350 जो आई सीवी 350 होंडा की उसको भी रिव्यू कुरू हू हुआ है बागी लेट फो फो दगोड चलते हैं आगे एक चीज आप लोगो बोलूंगा काफी लोग जब बाइक लेने जाते तो सबको रॉयल इंफिल का जो बूट चला हुता लेक मुझे भी चलाथा तो आज उस भूट को मैं साफ करूंग पिराग चलाने के बाद में और मुझे काफी ज्यादा जो है उससे उमीदे हैं और यहोप वो पाइक अच्छी निकले क्योंकि लो क्या है और वेक्स मार्केट में देखते ही नहीं है जिसके वज़ए से मॉनपी हो जाती है मार्केट के अंदर मैं रॉयल इंफिल को बिल्कुल भी नहीं बोला कि बिकार है किनाल हो जाई हो मैं खुद ओन करता हूं तो अपनी परस्नल चोईज है बट एक लिस्ट जो बाइक मार्केट में हैं हम उनको देख के अपनी ड्यूटी तो पुरी कर सिकते है ना तो बस बही ड्यूटी को पूरी करने जा रहा हो आज में आप लोगों के लिए तो भाई ल करणाब कर दो है जोल्डा इतना बॉत था में इच था फोड़ो या स launches मैं आप लोगों सापने श्थी एर करता हुँ यहांपे कोई मैं किसी को deffamed करने ही कोशीश निकर रहा जहां भी जस्म也 आप लोगों सापने experience share करूँ और बिल्कुल neutral लोगे share करूँगा अपना experience को यहाँ पर मैं कोई भी brand को compare नहीं करूँगा कोई भी service center को कोई भी showroom का नाम नहीं लोगा बसे एक brand का नाम लोगा Java, Java personally मुझे क्योँ पसंद नहीं है actual में मैं आप लोगों से अपना experience करता हूँ जैसे कि आप लोगों ने motor vlog देखा clip देखी मैं पूरा वहाँ Java के showroom पर गया Java पिराग को review करने basically तो जब भी मैं कोई भी showroom पर जाता हूँ तो वहाँ पर जाके बातचीत पहले करके जाता हूँ कि यह bike मुझे review करनी है और आप मुझे थोड़ी देर के लिए bike अपनी देदोगे बदले में मैं कुछ भी मुझसे वो कुछ भी नहीं मांगते हैं ना मैं उन्से कुछ भी promotion के लिए मांगता हूँ जस्मान को showroom प्रमोट कर देता हूँ कि भाई अगर किसी को बाइक लेनी है तो इस फलाना डिमकाना शोरूम पर आके बाइक ले लेना और जो भी शोरूस में आज तक गया हूँ मेरा experience बहुत अच्छा रहा है लेकिन इस बार West Delhi के अंदर मैं आप लोगों को बता हूँ में एक ही शोरूम है जावा का वहाँ पर मैं गया नाम नहीं लोगा जावा की शोरूम का कौन सा शोरूम था मैं वहाँ गया वहाँ पर जाकर कि जो ओनर था मैनेजर था जो भी बंदा था भाई इतना बत्तमीज इतना बत्तमीज अब आपके भाई से कोई भी बात करता ना तो मैं बहुत तमीज से बात करता हूँ लेकर अगर कोई बत्तमीज दिखाता है तो उसकी लेने की देनी करत च Cindy pause C से क्या हुआ कि काफी यूट्यूबर्स जो बच्चे बुच्चे हैं क्या घरते हैं सब अश्जरूम पे चले आते हैं कोई भी सौरी मेरा घरगए जाते कि interacting वाले कौई था। एमारे हैं कि से बत्तमिली से बात करेंगे, एक्सेप्टेवल है, भाई, आपके जो शोरूम चल रहा है, आपकी जो भाईके विक्रे, आपको कुछ भी हो रहा है, वो just because of advertisement, just because of media, just because of social media चल रहा है, अगर हम लोग advertisement करना बंद कर देंगे, हम लोग review करना बंद कर देंगे, कोई भी शोरूम होता है, उस पर भाई के बिखती है, नाना करते हूं, मैं बुरा मात माना, बट मैं royal infield के literally बता रहा हूं, कम से कम मुझसे हजारों लोगों ने पूछा है, DM करके भाई, यह वाली भाईक लूँ, यह वाली भाईक लूँ, मैं नहीं बोलता, royal infield हो, सब की वादे समझता हू सुनता हूं, किसकी क्या need है, उस सबसे से recommend करता हूं, सबूरी नहीं है, यहां पर 100 बातों के लिए एक बात मैं com conclude करना जाओंगा, वो यही बोलना चाओंगा भाई, क्या वाघ्वा सेंज है, after sales है, भाई, हाध बेकार है, में पर जितने डियम आया ना सब ने बोला कि मेरे experience बहुत बेकार है पहले बात तो इनके शोरूम्स है बहुत दूर दूर है बहुत दूर दूर है मैं डेली के रहता हूं डेली के बीच में रहता हूं लेकिन आजपस एक शोग में और रोल इंप्रील के कम से कम पांच शोर में मेरे घर के बास में यहां पर यह नहीं बोलूँगा कि बढ़िया है जावा विकार है नहीं मैं जब इसकी बात करूँगा बढ़िया है बहुत बढ़िया है लेकिन जब तक जावा से कोई देख रहा है अगर तुम लोग अपनी आफ्टर सेल्स नहीं सुधार होगा ना भाई कुछ नहीं होगा मैं कहा रहा हूं तुम्हें चीज और बस रहीं कहना हो किसी को भी दिफेम करने कोशिश नहीं कर रहा तुमसे टाइम नहीं दे रहा, तुम जो पूछरव तुम्हें बतानी रहा, उठो और चले जाओ वासे, शोरूम की कम ही नहीं है भाई, रॉयलन फिल्ट के दस शोरूम है दिल्ली के अंदर, दस तो कम केरों जाद ही है, बहुत शोरूम है, कहीं भी जाओ, लेकिन उस बंदे सेजिस, बस यहीं बोलना चाहूंगा, और फ्रस्टेशन दी काफी जादा, जिसले के मूड खराब सहु रखा था, बट इनसे कोई फरक नहीं बढ़ता मुझे है, इनके करने से इनके यूट, उनसे कुछ भी नहीं होता, आप सब लोग मुझे देखता हो, आप सब लोग पल्यो को प्रोट करके न अपने चानल की, मैं वैङली नहीं गिराऊंगा, तो भाई सारी बात की एक बाद यथी बोलूगा, कोई भी शोरूम पर जा रेए, चाहिए आप है बसाल लेने जा रेए, चाहिए आप स्प्लेंदर लेने जा रेए, चाहिए आप बुलट लेने के लेना क्योंकि आफ्टर सेल्स बहुत ज़रूरी है अगर स्कूल में पड़ा होता तो भाई आज तमीज से बात करो तो लोगों से कंजूमर से एंड बस वाकी इतना ही बोलूंगा तो आज की वीडियो को इतना रखते हैं पता है थोड़ा सा भाई मतलब मैंन टुमें टॉक को गई आप लोगों से लेगे ने करनी भी ज़रूरी थी क्योंकि भाई अगर मैं अंदर ही बाते भरता होंगा तो फिर मजा से नहीं आएगा अब मैंने सारी बाते निकाल दीना अब इस गोप्रो से मस्त मोटो ब्लॉक शूट करेंगे एंड एक राइड की ब्लान कर रहा ह जो बात मैंने करी वह सही है या गलत इस लाइक डिसलाइक के रेशियो से मैं समझ जाओंगा कितने लोग कह रहे सही कितने लोग कह रहे गलत बाकि कोई भी सुझा हुआ हुए कमेंट सेक्शन खुला हुए बहां पर आगे अच्छे से कोमेंट करो आपका भाई सारे मतब तेक के ले बाई बाई सायो नहीं रा एक रिक रिए